Hello everyone, this is Priyanka Jakhar and I welcome you all at Government Job Alert. उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कल यानी कि एट्थ ऑफ अप्रैल को B.Ed वर्सेस बीटीसी में जो एक क्लेरिफिकेशन जो एक याचिका दायर की गई थी Supreme Court में, उसमें फाइनल डिसीजन आ चुका है। और देखिए डिसीजन के रिगार्डिंग आपने बहुत सारी वीडियोस भी देखी होगी और जो Supreme Court की जो लाइव हियरिंग हुई उसकी भी वीडियो देखी होगी। मैंने भी आपके साथ जो Supreme Court की जो लाइव हियरिंग हुई थी उसकी मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी। तो देखिए अब मेन बात आती है कि जो कल B.Ed वर्सेस बीटीसी में जो Supreme Court ने जो अपना जो फाइनल डिसीजन जो जारी किया है, उस डिसीजन का क्या इम्पैक्ट होगा डिफरेंट रिक्रूटमेंट पे। क्योंकि देखिए कल से ही बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट आ रहे हैं कि मैम जो ऑलरेडी B.Ed Candidate जो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं, यानी कि 11 अगस्त 2023 को Supreme Court के डिसीजन आने से पहले जो B.Ed Candidate ज्वाइन कर चुके हैं, तो अब उनका क्या होगा। और इसके अलावा भी देखिए ऐसे भी बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनकी रिक्रूटमेंट तो 11 अगस्त 2023 से पहले आई थी, बट अभी तक उनकी जॉइनिंग नहीं हुई है। और इसी के साथ ही देखिए एन आई ओ एस कैंडिडेट का भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं कि अब एन आई ओ एस कैंडिडेट का क्या होगा, क्या उन पे भी कोई फाइनल डिसीजन लिया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम इन सभी टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने बीएड की हुई है और जो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। सेकंड ऐसे क्वेश्चन ऐसे कैंडिडेट जो कि बीएड की हुई है बाकी उनकी अभी तक जॉइनिंग नहीं हुई है, और साथ में ही एन आई ओ एस कैंडिडेट की भी। तो देखिए कल B.Ed वर्सेस बीटीसी में जो एक क्लेरिफिकेशन याचिका थी उसमें आपने दो वर्ड ज़रूर सुने होंगे। एक वर्ड था रिट्रोस्पेक्टिव, एक है प्रोस्पेक्टिव। तो अभी भी देखिए बहुत सारे कैंडिडेट के माइंड में काफ़ी कन्फ्यूजन है इन दोनों वर्ड्स का क्या मीनिंग है। हालांकि मैंने इसके रिगार्डिंग पहले भी आपको काफ़ी बार वीडियो में मैंने बताया है, बाकी फिर भी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके माइंड में अभी भी इन दोनों वर्ड को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। तो सबसे पहले देखिए हम इसी वर्ड को समझते हैं कि एक्चुअली मीनिंग क्या है इन दोनों वर्ड का। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ रिट्रोस्पेक्टिव की, तो देखिए रिट्रोस्पेक्टिव का मीनिंग होगा, जैसा आप सभी को पता है कि बीएड को प्राइमरी टीचर रिक्रूटमेंट में एलिजिबल करने के लिए एनसीटीई ने 2018 में एक गजट जारी किया था और उसी गजट के बाद B.Ed Candidate को पीआरटी में शामिल किया गया था। और उसके बाद 11 अगस्त 2023 को Supreme Court का डिसीजन आता है और उस डिसीजन के अकॉर्डिंग B.Ed Candidate को पीआरटी से बाहर कर दिया गया था।
तो रिट्रोस्पेक्टिव का सिंपल सा मीनिंग होगा कि जिस दिन, यानी कि जिस दिन एनसीटी का जो गाइडलाइन आई थी, जो गजट आया था, उसी दिन से B.Ed Candidate को बाहर किया जाए। अगर मैं बिल्कुल सिंपल सी लैंग्वेज में अगर मैं कहूँ कि अगर B.Ed vs btc में Supreme Court का डिसीजन रिट्रोस्पेक्टिव अगर इम्प्लीमेंट होता है तो उसका सिंपल सा मीनिंग होगा कि 2018 से ही उस रूल को इम्प्लीमेंट किया जाएगा और 2018 के बाद जितने भी B.Ed Candidate जिनका सिलेक्शन हो चुका है, जिनकी जोइनिंग हो चुकी है, उन सभी कैंडिडेट को बाहर किया जाए। बाकी देखिए, डिसीजन ये लिया नहीं गया है, आप अभी ये मत सोच लेना कि रिट्रोस्पेक्टिव डिसीजन लिया गया है, नहीं, ऐसा नहीं है। आप थोड़ा सा इस चीज़ को समझिएगा। अब आपको हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे कि प्रोस्पेक्टिव का क्या मतलब होगा। देखिए, प्रोस्पेक्टिव का मीनिंग होगा कि जिस दिन Supreme Court का डिसीजन आया, यानी कि 11 अगस्त 2023 से, उसी दिन से Supreme Court का डिसीजन इंप्लीमेंट किया जाएगा और उसी दिन के बाद जो भी B.Ed के कैंडिडेट है उन्हें पीआरटी में जोइनिंग नहीं दी जाएगी, उन्हें पीआरटी में कंसीडर नहीं किया जाएगा। और उससे पहले जो भी कैंडिडेट जो ज्वाइन कर चुके हैं या फिर जिनकी रिक्रूटमेंट पहले आई है, उन कैंडिडेट पे Supreme Court के डिसीजन का कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो I hope अब आपको बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा कि रिट्रोस्पेक्टिव और प्रोस्पेक्टिव में दोनों में क्या डिफरेंस है। और अभी भी देखिए, अगर आपके माइंड में अभी भी कोई भी कन्फ्यूजन है तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं फिर से ट्राई करूँगी कि आपको इन दोनों पॉइंट में डिफरेंस जरूर समझा पाऊँ। तो अब हम बात करते हैं कि कल b.Ed vs btc में जो Supreme Court का डिसीजन आया है वो कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा, वो रिट्रोस्पेक्टिव होगा या प्रोस्पेक्टिव होगा। तो सबसे पहली बात देखिए, Supreme Court ने अपने ऑर्डर में क्लियरली ये बात बोली है कि b.Ed vs btc का जो Supreme Court का जो डिसीजन है वो प्रोस्पेक्टिव इंप्लीमेंट होगा। प्रोस्पेक्टिव मतलब 11 अगस्त 2023 के बाद, यानी कि 11 अगस्त 2023 के बाद B.Ed Candidate को पीआरटी में इंक्लूड नहीं किया जाएगा और जो पहले ज्वाइन कर चुके हैं वो कैंडिडेट सेफ है। तो I hope अब ये पॉइंट आपको बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है सब्जेक्ट टू आउटकम। देखिए, इसके रिगार्डिंग मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर की थी, even I think, uh, before 3 months मैंने एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो सब्जेक्ट टू आउटकम का जो ये पॉइंट है ये B.Ed Candidate के लिए कहीं ना कहीं लास्ट में जाके एक वरदान साबित होगा। मैंने ये वीडियो आपके साथ शेयर की थी, अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो आप देख सकते हो। और I think उस टाइम मेरे अलावा I think किसी ने भी ये वीडियो नहीं बनाई थी कि सब्जेक्ट टू आउटकम जैसी भी कोई चीज़ B.Ed Candidate के लिए इतनी अच्छी हो सकती है। तो देखिए, B.Ed में जो सब्जेक्ट टू आउटकम को लेकर भी एक बात उठी कल Supreme Court में, तो अब हम इसी चीज़ को समझते हैं कि सब्जेक्ट टू आउटकम एक्चुअल में है क्या और ऐसी कौन-कौन सी रिक्रूटमेंट है जहाँ पे सब्जेक्ट टू आउटकम का डायरेक्ट इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, और क्या ऐसी कोई भी रिक्रूटमेंट जहाँ पे सब्जेक्ट टू आउटकम मेंशन नहीं है तो क्या वहाँ पे B.Ed Candidate सेफ है, और जहाँ पे सब्जेक्ट टू आउटकम मेंशन है तो क्या वहाँ पे B.Ed Candidate को डायरेक्टली बाहर किया जाएगा। अब हम इन सभी पॉइंट पे डिस्कस करते हैं।
सबसे पहली बात तो देखिए, अभी आप अपनी स्क्रीन पे केवीएस का एक नोटिफिकेशन देख सकते हो। केवीएस की जो अभी जो जस्ट रिसेंट में एक रिक्रूटमेंट जो कंप्लीट की गई है, ये वही नोटिफिकेशन है। इसमें आप देख पाओगे कि यहाँ पे क्लियरली मेंशन है subject to the outcome of Supreme Court SLP, ये लाइन क्लियरली मेंशन है। तो देखिए इसका रीज़न क्या था, क्यों ये लाइन यहाँ पे मेंशन की गई, सबसे पहले हम ये देखते हैं। तो जैसा आप सभी को पता है कि जो B Ed versus B T C का जो फाइनल डिसीजन है वो आया था 11 अगस्त 2023 को, और जो केवीएस की रिक्रूटमेंट थी ये अगस्त 2023 से पहले आई थी, इसकी एडवर्टाइजमेंट काफ़ी टाइम पहले इशू की जा चुकी थी। और क्योंकि देखिए एनसीटी के गजट के अकॉर्डिंग बीएड के कैंडिडेट एलिजिबल थे फॉर द पीआरटी, तो केवीएस ने अपने नोटिफिकेशन में भी b.Ed candidate को शामिल किया फॉर द पीआरटी, बट उन्होंने एक बात मेंशन कर दी, क्योंकि देखिए उस टाइम पूरा जो b.Ed वर्सेस btc को लेकर काफ़ी ज़्यादा मुद्दा चर्चा में था और इसी को लेकर Supreme Court में काफ़ी हेयरिंग भी चल रही थी। हालांकि फाइनल डिसीजन नहीं जारी किया गया था, बाकी उसके लिए ऑलरेडी हेयरिंग हो रही थी। तो, अ, केवीएस ने अपने नोटिफिकेशन में ये पॉइंट डाल दिया कि सब्जेक्ट टू द आउटकम। इसका सिंपल सा मीनिंग होगा कि b.Ed candidate को हम रिक्रूटमेंट में शामिल कर रहे हैं, b.Ed candidate एग्जाम भी दे पाएंगे, बट फाइनली उन्हें रिक्रूटमेंट में रखना है या नहीं, यानी कि b.Ed candidate को जोइनिंग देनी है या नहीं देनी, वो डिसीजन इस बात पे डिपेंड करेगा कि Supreme Court से क्या डिसीजन आएगा। और देखिए आप सभी को पता है कि जैसे ही Supreme Court का डिसीजन आता है उसी के साथ केवीएस अपना रिजल्ट जारी कर देता है, और रिजल्ट के बाद जो बीएड के कैंडिडेट थे उन्हें कम्प्लीटली बाहर कर दिया जाता है फ्रॉम द पीआरटी। और देखिए अब ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि सभी के नोटिफिकेशन में ही ये बात मेंशन हो, यानी कि सब्जेक्ट टू आउटकम अगर किसी के नोटिफिकेशन में मेंशन है वो तो देखिए आपको डायरेक्टली आपको पता लग जाएगी, आप जिस भी स्टेट से हो जहाँ से भी हो आप अपना नोटिफिकेशन चेक कर सकते हो। इसके अलावा भी देखिए कुछ ऐसी स्टेट्स भी है जहाँ पे एडवर्टाइजमेंट में ये बात कहीं भी मेंशन नहीं थी सब्जेक्ट टू आउटकम, बट उनके जोइनिंग लेटर में ये बात क्लियरली मेंशन की गई है। और इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है मध्य प्रदेश। देखिए मध्य प्रदेश में b.Ed candidate को जोइनिंग दी गई और उनके जोइनिंग लेटर में ये लाइन क्लियरली मेंशन है, ऑलरेडी ही वहाँ पे ये बात मेंशन की गई है कि subject to the outcome of court decision. तो उसी के बिहाफ पे देखिए अब आगे उनका फ्यूचर है वो डिसाइड किया जाएगा। तो अब उम्मीद है कि आपको सब्जेक्ट टू आउटकम को लेके जो इतनी ज़्यादा कन्फ्यूजन थी वो आपकी आई होप क्लियर हो पाई होंगी। तो अब हम बात करते हैं कि ऐसी कोई भी स्टेट या फिर ऐसी कोई भी रिक्रूटमेंट जहाँ पे सब्जेक्ट टू आउटकम मेंशन है तो क्या वहाँ पे डायरेक्टली b.Ed candidate बाहर है?
तो देखिए इसका सिंपल सा आंसर होगा नो। क्यों नहीं है, अब ये समझिए। सबसे पहली बात तो देखिए, Supreme Court ने, माननीय Supreme Court ने अपने डिसीजन में ये बात क्लियरली मेंशन की है कि जिस भी स्टेट में, क्योंकि देखिए डिफरेंट स्टेट वाइज बहुत सारे केसेस चल रहे हैं B.Ed वर्सेस बीटीसी को लेकर, डिफरेंट डिफरेंट हाई कोर्ट्स में डिसीजन भी आए हैं, काफ़ी जगह अभी ऐसी भी है जहाँ पे डिसीजन नहीं लिए गए। तो देखिए ऐसी कोई भी स्टेट या फिर कोई ऐसी, कोई भी ऐसी रिक्रूटमेंट जहाँ पे सब्जेक्ट टू आउटकम मेंशन है, अब उन B.Ed Candidate को रिक्रूटमेंट में रखना है या नहीं रखना है, ये डिसाइड करेगी उस स्टेट की हाई कोर्ट। यानी कि जिस भी स्टेट की वो रिक्रूटमेंट है उस स्टेट की हाई कोर्ट अब इस बात पे डिसाइड करेगी कि उन्हें B.Ed Candidate को रिक्रूटमेंट में शामिल करना है, उन्हें जोइनिंग देनी है या फिर उन्हें जो भी ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं उन्हें जॉब में रखना है या नहीं रखना है। तो टोटली मैं ये नहीं कह सकती कि B.Ed Candidate को जहाँ पे भी सब्जेक्ट टू आउटकम मेंशन है वहाँ पे बाहर किया जाएगा। अभी भी उनके लिए एक उम्मीद है कि अब जिस भी स्टेट की वो रिक्रूटमेंट है उस स्टेट की हाई कोर्ट इसके बारे में बिल्कुल क्लेरिफाई करेगी। तो अब उम्मीद है कि आपको ये पॉइंट भी क्लियर हो चुका होगा कि अभी भी बहुत सारे ऑप्शन है B.Ed Candidate के लिए। तो अब हम बात करते हैं देखिए ई टी टी तेईस चौंसठ के बारे में, क्योंकि देखिए बहुत ज़्यादा जो क्वेश्चन जो कैंडिडेट के आ रहे थे वो आ रहे थे ई टी टी तेईस चौंसठ के बारे में कि क्या ई टी टी तेईस चौंसठ में B.Ed Candidate को शामिल किया जाएगा, और अगर शामिल किया जाएगा तो कैसे किया जाएगा, कैंडिडेट को जोइनिंग कब तक दी जाएगी, और इसके अलावा एन आई एस कैंडिडेट के ऊपर भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है कैंडिडेट के कि एन आई एस का क्या होगा फाइनली। तो सबसे पहली बात तो देखिए, जैसा आप सभी को पता है कि Supreme Court ने डायरेक्टली बोला है कि, अ, जो सब्जेक्ट टू द आउटकम का पॉइंट उठाया है, तो सबसे पहले तो देखिए ई टी टी तेईस चौंसठ की रिक्रूटमेंट में कहीं भी सब्जेक्ट टू आउटकम मेंशन नहीं है। आप खुद से भी अपनी एडवर्टाइजमेंट देख सकते हो, उसमें कहीं भी सब्जेक्ट टू आउटकम मेंशन नहीं किया गया। तो इस पॉइंट को देख के तो देखिए सिंपल सा आप खुद से भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि जो कल Supreme Court का जो डिसीजन आया उस डिसीजन के अकॉर्डिंग ई टी टी तेईस चौंसठ में B.Ed Candidate को शामिल किया जा सकता है। पर इसके अलावा भी देखिए अभी भी बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं जिन पे अभी हमें फोकस करने की ज़रूरत है। सबसे पहली बात तो देखिए, अगर मैं बात करूँ कि इसके बारे में कुछ हाई कोर्ट अपना डिसीजन दे, तो ये देखिए आप सभी को पता है कि कुछ टाइम पहले ही, अ, जो, अ, डिपार्टमेंट है ई टी टी तेईस चौंसठ को लेकर हाई कोर्ट गया था कि हमें क्लेरिफिकेशन दी जाए कि बीएड के कैंडिडेट का क्या करना है, क्या B.Ed Candidate को ज्वाइनिंग देनी है, और इसके साथ ही देखिए एन आई एस कैंडिडेट के लिए भी सेम क्लेरिफिकेशन मांगी गई थी। और हाई कोर्ट में आप सभी को पता है कि क्या कुछ हुआ, हाई कोर्ट ने डायरेक्टली क्लेरिफिकेशन देने के लिए मना कर दिया कि डिपार्टमेंट अपने बिहाफ पे खुद से डिसाइड करे कि अब उन्हें क्या करना है, क्या B.Ed Candidate को शामिल करना है, क्या एन एस कैंडिडेट को शामिल करना है या नहीं करना है, मतलब टोटली डिपार्टमेंट पे अब डिपेंड है। तो देखिए अब यहाँ पे हाई कोर्ट से तो कोई भी क्लेरिफिकेशन की फ़िलहाल इस रिक्रूटमेंट तो अब ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हाई कोर्ट अपनी तरफ से क्लेरिफाई कर चुका है कि हम इसके बारे में अब आपको कोई भी क्लेरिफिकेशन या एडवाइस नहीं देंगे।
तो एंड बात आती है डिपार्टमेंट पे कि डिपार्टमेंट इसके बारे में क्या डिसीजन लेगा, क्योंकि देखिए जो कल जो B.Ed vs btc में जो सुनवाई हुई है क्लेरिफिकेशन को लेके, उसके अकॉर्डिंग तो देखिए ये जो ये रिक्रूटमेंट है ये 11 अगस्त 2023 से पहले आई थी और यहाँ पे जो बीएड के कैंडिडेट है उनका जो, जो सिलेक्शन प्रोसेस है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका था। अब बात आती है, देखिए इसके अलावा भी एक पॉइंट और भी है यहाँ पे, बात आती है अपॉइंटमेंट की, क्योंकि देखिए कल जो माननीय Supreme Court में इस बात को बार-बार पॉइंट आउट किया जा रहा था कि जो कैंडिडेट ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं, यानी कि 11 अगस्त 2023 से पहले जो कैंडिडेट ज्वाइन कर चुके हैं उनकी जॉब को सेव किया जाए।
जिस दिन से हमारा ऑर्डर पास हुआ है, यानी 11 अगस्त 2023 से, उसके पहले जो भी अपॉइंटीज हैं, जिनका अपॉइंटमेंट हो गया है, वो सारे सेव्ड हैं।
तो अभी देखिए ई टी टी तेईस चोट में आप सभी को पता है कि अभी तक कैंडिडेट की joining नहीं हुई, तो ये पॉइंट हो सकता है कहीं ना कहीं छोटा सा एक पॉइंट मैं मान सकती हूँ, हो सकता है कि ये एक थोड़ा सा एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है कैंडिडेट के लिए कि अभी तक यहाँ पे joining नहीं हुई, पर इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि joining नहीं दी जा सकती। हालाँकि देखिए कुछ टाइम में जो Supreme Court के जो ऑर्डर है वो ऑफिशियल जो ऑर्डर है वो जारी कर दिए जाएँगे और उस ऑर्डर में ये बात भी बिल्कुल क्लियरिफाई हो जाएगी कि जो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं तो क्या उन, क्या सिर्फ इस, अ, जो डिसीजन का इम्पैक्ट उन्हीं पे होगा या फिर जो अभी joining का वेट कर रहे हैं उन पे भी कोई इम्पैक्ट देखने को मिलेगा।
मिनिमम एजुकेशन डिसाइड करने के लिए उसको, उसने बीएड को भी एक क्वालिफिकेशन बना दिया। अदरवाइज यूपी में जैसे बीटीसी था, अब उसको डीएलएड कहते हैं, इस तरह के क्वालिफिकेशन होते थे class four, class one two five. ये चैलेंज हुआ राजस्थान में। राजस्थान हाई कोर्ट ने 25 नवंबर 2021 को कहा कि BEd is not a qualification for primary education teacher. Primary education teachers के लिए क्लास वन टू फाइव के लिए बीएड एक क्वालिफिकेशन नहीं होगा। ये देवेश शर्मा में चैलेंज हुआ Supreme Court में, एसएलपी में, और यहाँ जजमेंट आता है ग्यारह अगस्त 2023 और हाई कोर्ट के ऑर्डर को अपहोल्ड किया, यानी कि बीएड बाहर हो गए प्राइमरी एजुकेशन से। इश्यू यह था कि किस दिन से बाहर हुए, नोटिफिकेशन के डेट से, जून 2018 से, या Supreme Court के जजमेंट के डेट से, क्योंकि बीच में और कुछ ऑर्डर्स आए थे जैसे हिमाचल का, उसने कहा था इट इज वैलिड क्वालिफिकेशन। आज Supreme Court ने क्लैरिफाई कर दिया कि जिस दिन से हमारा ऑर्डर पास हुआ है, यानी 11 अगस्त 2023 से, उसके पहले जो भी अपॉइंटीज हैं, जिनका अपॉइंटमेंट हो गया है, वो सारे सेव्ड हैं। अब इसमें दो इंटरप्रिटेशंस आ रहे हैं। पहला, जैसे उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का अपॉइंटमेंट 69,000 भर्ती में 37,000 लोग बीएड हैं, उनका अपॉइंटमेंट हो गया था 2021 मार्च तक कंप्लीट हो गया था। मगर जो और अपॉइंटमेंट्स हुए बिहार में, मध्य प्रदेश में, वहाँ पर लिख दिया subject to outcome of Devesh Sharma case in Supreme Court.
तो मेरा इंटरप्रिटेशन है कि वो सारे सेव्ड हैं, क्योंकि देवेश शर्मा में अगर बाहर करने के लिए कहा बीएड को, तो आज के दिन इसी Supreme Court ने कह दिया कि हम क्लैरिफाई करते हैं कि जिनकी नौकरी लग गई है वो नहीं जाएगी।
तो यूपी में इसका कितना असर देखा जाएगा?
यूपी में सीधा, यूपी के लिए तो सबसे हर्ष का विषय है कि यूपी के सैंतीस हजार टीचर्स, प्राइमरी टीचर्स जो सिक्सटी नाइन थाउजेंड भर्ती में, दो बीएड टीचर्स जो सिक्सटी नाइन थाउजेंड भर्ती में अपॉइंट हुए थे, वो पूरी तरह से सेव्ड हो गए हैं, उन पर किसी तरह की आंच नहीं आएगी।
बीएड तो अब ये माना जाए कि 11 अगस्त 2023 के बाद जो भी बीएड डिग्री धारक होंगे वो फिलहाल प्राइमरी टीचरों में एलिजिबल नहीं है।
एग्जैक्टली, उस पार्ट पे, यानी जिसको नौकरी नहीं मिली है वो एलिजिबल नहीं होंगे प्राइमरी एजुकेशन के लिए। वो देवेश शर्मा का जजमेंट इंटैक्ट है, उसमें कोई चेंज नहीं आया है।
नाम बता दीजिए।
Rakesh Mishra, primary teachers BEd Uttar Pradesh के लिए।
देखिए, सबसे पहली बात तो अगर हम कंक्लूजन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो जो कैंडिडेट 11 अगस्त 2023 से पहले ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं, चाहे वो किसी भी स्टेट से हो, वो सभी कैंडिडेट जिन्होंने बीएड की हुई है और एज ए पीआरटी जो अपनी सर्विस दे रहे हैं, वो सभी कैंडिडेट सेफ है। सेकंड देखिए, ई टी टी तेईस चौंसठ में B.Ed Candidate को शामिल किया जा सकता है, बट ये टोटली डिपेंड करेगा डिपार्टमेंट पे, डिपार्टमेंट क्या चाहता है। क्योंकि देखिए अभी क्या मेन इशू चल रहा था कि क्लेरिफिकेशन को लेकर ही बहुत ज़्यादा इशू थे कि क्लेरिफिकेशन नहीं थी, क्योंकि इसी वजह से देखिए शायद हो सकता है कि डिपार्टमेंट भी इसी बात का वेट कर रहा हो कि Supreme Court से कोई फाइनल डिसीजन आ जाए, उसके बाद हम joining की प्रोसेस को आगे कंटिन्यू करें ताकि कल को कोई और इशू अराइज ना हो। क्योंकि डिपार्टमेंट के माइंड में भी ये है कि अगर कल को Supreme Court से कोई और नेगेटिव डिसीजन आ जाता है तो कहीं ना कहीं एट द एंड इसका इम्पैक्ट बहुत लार्ज नंबर ऑफ कैंडिडेट पे देखने को मिलेगा। तो अब देखिए क्लेरिफिकेशन Supreme Court से भी आ चुकी है, तो अब मुझे नहीं लगता कि डिपार्टमेंट के पास कोई भी पॉइंट ऐसा बचता है कि कैंडिडेट को joining ना दी जाए। अब ई टी टी तेईस चौंसठ की रिक्रूटमेंट को आगे कैरी फॉरवर्ड की जा सकती है, प्रोसेस को स्टार्ट किया जा सकता है अगर डिपार्टमेंट चाहे तो। और रही बात कि B.Ed Candidate पे क्या डिसीजन लेना है, तो देखिए डिपार्टमेंट के पास अपनी खुद की एक लीगल सेल है, वो लीगल सेल से एडवाइस ले सकता है कि हमें इस पे क्या करना चाहिए, Supreme Court से डिसीजन आ चुका है, सब्जेक्ट टू आउटकम भी नहीं है, तो क्या किया जाना चाहिए। एट द एंड देखिए डिपार्टमेंट ही डिसाइड करेगा B.Ed Candidate का फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि हाई कोर्ट ऑलरेडी अपनी तरफ से किसी भी क्लेरिफिकेशन के लिए मना कर चुका है और Supreme Court से डिसीजन आ चुका है। इसके अलावा देखिए हम बात कर लेते हैं एन आई ओ एस कैंडिडेट के लिए भी कि एन आई ओ एस कैंडिडेट का क्या होगा। तो देखिए एन आई ओ एस कैंडिडेट के रिगार्डिंग देखिए ऑलरेडी हालांकि डिसीजन आ चुका है और उसके बाद कोई भी इस तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन अभी तक, अ, जो एन आई ओ एस के फेवर में नहीं आया। बाकी ये पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है, जैसा आप सभी को पता है कि पहले B.Ed Candidate के लिए भी एक पूरा नेगेटिव ही डिसीजन था कि कैंडिडेट को बाहर किया जाए, तो उसके बाद किस तरह से एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स भी आया Supreme Court से। तो ये हो सकता है कि आने वाले टाइम में एन आई ओ एस कैंडिडेट के लिए भी कुछ इस तरह का कोई डिसीजन लिया जाए कि इस डेट के से पहले जो भी कैंडिडेट है जिन्होंने एग्ज़ाम दे दिया है, जो रिक्रूटमेंट में है कंसिडर किए हुए, उनको जोइनिंग दी जाए, क्योंकि अभी भी बहुत सारी ऐसी स्टेट्स हैं जहाँ पे ऑलरेडी एन candidate ज्वाइन किए हुए हैं और वो अपनी सर्विस दे रहे हैं। तो देखिए, चाहे तो डिपार्टमेंट एन candidate को भी आराम से जोइनिंग दे सकता है। बाकी देखिए, उम्मीद तो यही करेंगे कि डिपार्टमेंट भी इसके बारे में सोचे और जल्द से जल्द आगे जो रिक्रूटमेंट की जो प्रोसेस है उसे आगे आगे की प्रोसेस को स्टार्ट किया जाए ताकि कैंडिडेट की जोइनिंग हो सके। बाकी देखिए, इसके आप ये सोचो कि आप घर बैठे रहोगे और आपकी जोइनिंग हो जाएगी, तो देखिए आपको ही पता है ऐसा नहीं होगा। और सबसे मेन इशू राइज यहाँ पे ये है कि कैंडिडेट आपस में ही लड़ाई कर रहे हैं। आपको ये चीज़ हमेशा माइंड में रखनी चाहिए कि यूनिटी इज़ द स्ट्रेंथ. अगर आप एक हो तो काडर भी, काडर अगर एक है तो कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट भी अपनी तरफ से पॉजिटिव रिस्पॉन्स देगा, पर अगर आप आपस में ही लड़ते रहे तो देखिए डिपार्टमेंट से आप ज़्यादा उम्मीद नहीं रख सकते। बाकी देखिए, फिर भी हम उम्मीद करेंगे कि बहुत जल्द रिक्रूटमेंट की प्रोसेस आगे बढ़ाई जाए, कैंडिडेट को जोइनिंग दी जाए और बाकी जो भी इसके रिगार्डिंग आगे अपडेट आएगी वो अपडेट भी आपके साथ इसी चैनल पे ज़रूर शेयर की जाएगी। और अगर अभी भी आपके माइंड में कोई भी किसी तरह का कन्फ्यूजन है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा और अपने वैल्यूएबल व्यू पॉइंट भी ज़रूर लिखिएगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Wish you all the best. Thank you.